हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सबका स्वागत है आप ही के अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे the law of vibration के बारे में। दोस्तों, stock market की अपनी एक VIBRATION होती है, एक फ्रीक्वेंसी होती है। दुनिया में हर चीज़ की ये VIBRATION है। साउंड वेव्स, स्टार्स, छोटे से छोटा एटम, हर एक पार्टिकल हमेशा वाइब्रेट करता रहता है। आप मेरी आवाज़ सुन पा रहे हो, वो भी एक VIBRATION है। तो इस चीज़ को समझेंगे stock market से रेलेवेंस में, और इसकी समझ ना होने के कारण दोस्तों बहुत सारे रिटेल निवेशक, बहुत सारे नए ट्रेडर्स मार्केट में नुकसान खा बैठते हैं। ये एक बिल्कुल सुप्रीम और बेसिक कॉन्सेप्ट है, जिसके आने वाले पार्ट्स में इस वीडियो के मैं आपको और इसके एडवांस कॉन्सेप्ट के बारे में भी सिखाऊंगा। तो समझते हैं इस कॉन्सेप्ट के बारे में। इसको समझ लोगे दोस्तों तो आपके बहुत सारे गलत ट्रेड्स खत्म हो जाएंगे और आपको आपके बहुत सारे अनआंसर्ड क्वेश्चंस का आंसर मिल जाएगा। काफ़ी सारे लोग मेरे से पूछते हैं कि हम ट्रेड जब भी करते हैं मार्केट हमारे डायरेक्शन के अगेंस्ट क्यों चली जाती है, हमेशा हमें लॉस क्यों होता है। हम बाय करते हैं, हमने बाय किया होता है ऊपर के target के लिए, मार्केट हमेशा उस समय नीचे चली जाती है और उनको लॉस हो जाता है, वो निकल जाते हैं, उसके बाद मार्केट ऊपर भाग जाती है। ऐसा आपके साथ भी हुआ होगा, आपने सेल किया होगा, मार्केट ऊपर चलेगी एंड then आपने एग्जिट हो गए, देन मार्केट नीचे आ गई। ये दोस्तों इस चीज़ की समझ ना होने के कारण होता है। आपको मार्केट की VIBRATION को, फ्रीक्वेंसी को समझना पड़ेगा। आइए समझते हैं इस कॉन्सेप्ट के वेरियस टॉपिक्स को, और उसके बाद हम समझते हैं इन चीज़ों के कारण कि कैसे आप इनको ट्रेडिंग में इम्प्लीमेंट करके इस कॉन्सेप्ट को अपनी गलतियां सुधार के एक प्रॉफिटेबली ट्रेडिंग कर सकते हो। दोस्तों बात करते हैं अगर हम किसी भी स्टॉक की, stock market में किसी भी इंडेक्स की, निफ्टी की, बैंक निफ्टी की, कभी भी मार्केट सीधी लाइन में ट्रैवल नहीं करेगी, चाहे कोई भी टाइम फ्रेम हो। मार्केट हमेशा ट्रैवल करती है इस तरह। इसको हम कह सकते हैं कि मार्केट की VIBRATION, मार्केट ऊपर नीचे ऊपर नीचे काम कर रही है। यानी प्राइस जो होता है वो कभी भी एक रेट नहीं होता, वो वाइब्रेट वाइब्रेट इस तरह होता रहता है। ये होता क्यों है? क्योंकि मार्केट में बहुत तरह तरह के लोग हैं, छोटा प्लेयर, बड़ा प्लेयर, हर तरह के लोग, इन्वेस्टर, सेलर, बायर, हर वक्त किसी ना किसी की फाइट चल रही है। तो इस चीज़ के चलते मार्केट में वाइब्रेशंस रहती है, तो स्टॉक का प्राइस फ्लक्चुएट करता रहता है। अब ये फ्लक्चुएशन कितनी है, कैसे है, क्यों होती है, इस चीज़ की समझ अगर आपको आ गई तो आपके ये जो गलतियां हैं ये खुद ब खुद दूर हो जाएगी। मैं आपको कुछ एग्जांपल्स भी दिखाऊंगा अभी और आपको मैं काफ़ी सारी चीज़ें और समझाऊंगा, तो वीडियो को पूरा देखिएगा दोस्तों। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें। सपोज दोस्तों निफ्टी का ये मान लेते हैं एक वीकली टाइम फ्रेम है, निफ्टी मूव कर रहा है ऐसे ऊपर नीचे ऊपर नीचे, यानी हमने समझा कि निफ्टी वीकली टाइम फ्रेम पे उसका ट्रेंड क्या है। ट्रेंड दोस्तों एक है, निफ्टी का ट्रेंड पॉजिटिव है, निफ्टी नेट बेसिस पे गेन कर रहा है, ऊपर जा रहा है। आप देखोगे कि निफ्टी सालों साल से एक पॉजिटिव ट्रेंड में है, निफ्टी ऊपर ही जा रहा है। बट उस अप ट्रेंड के अंदर निफ्टी के अंदर अलग अलग मूव्स आए, मार्केट ऊपर गई नीचे आई, ऊपर गई नीचे आई, इस तरह से कामकाज किया। इस अप एंड डाउन में डेली चार्ट पे भी दोस्तों इस तरह से स्विंग्स होंगे, उस डेली चाल के अंदर भी स्विंग्स होंगे, उस डेली के अंदर हर घंटे भी कुछ स्विंग्स होंगे। यानी मार्केट में हमेशा अलग अलग टाइम फ्रेम पे अलग अलग लेवल की वाइब्रेशंस चलती रहती है। इसको समझते हैं कुछ प्रैक्टिकल कॉन्सेप्ट्स की मदद से, और मैं आपको समझाता हूँ किस तरह आप अपने लॉस मेकिंग ट्रेड्स को ख़त्म कर सकते हो। सबसे पहले देखते हैं दोस्तों एक चार्ट जे एस डब्ल्यू स्टील का।
तो दोस्तों ये जे एस डब्ल्यू स्टील का डेली चार्ट है। आपने दोस्तों ये भी फील किया होगा कई बार कि आप जब आफ्टर मार्केट एनालिसिस करते हो, चार्ट्स को देखते हो, आपको सब सही समझ में आता है कि यहाँ पे बाय किया होता, यहाँ पे सेल किया होता, ये सेल सिग्नल था, ये था, लेकिन जब आप एक्चुअली ट्रेडिंग करते हो तो हमेशा नुकसान होता है। ऐसा क्यों होता है, मैं आपको समझाता हूँ। देखिए दोस्तों, इस चार्ट को आप देखोगे तो आपको मन में यही आएगा कि काश मैंने यहाँ पे बाय कर लिया होता और यहाँ पे सेल कर दिया होता। ये कॉन्टीन्यूस 12 से 13 ग्रीन कैंडल्स है, कोई भी इसमें स्टॉप नहीं है। यानी अगर हम आफ्टर मार्केट एनालिसिस कर रहे हैं तो हमें लगेगा कि यार यहाँ पे काश बाय कर लिया होता और कितना इजी ट्रेड था, सीधी ग्रीन लाइन में यहाँ से यहाँ तक गया। मगर दोस्तों ऐसा होता नहीं है। आपको लग रहा है ये ऐसा है, ये ऐसा होता नहीं है। ये स्विंग ट्रेड कैप्चर करना, यहाँ पे बाय करके यहाँ पे एग्जिट करना बहुत डिफिकल्ट टास्क है। वो क्यों है? वो है law of vibration के कारण। मैं आपको समझाता हूँ कैसे। देखते हैं दोस्तों, इसी स्विंग को मैं आपके सामने 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे खोलता हूँ। तो ये वही स्विंग दोस्तों 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे है। अब जब हम बात करते हैं स्विंग ट्रेडिंग की, पोजिशनल ट्रेडिंग की, तो हमारा होराइजन कुछ भी हो सकता है दोस्तों, 3 दिनों से लेके 15 दिनों तक का हो सकता है या इससे ज़्यादा भी हो सकता है। अगर हम बात करें एक स्विंग ट्रेड की, तो स्विंग ट्रेडिंग में आधा घंटा, एक घंटा, 2 घंटे बहुत छोटा टाइम फ्रेम है, हमारे को उससे प्राइस के फ्लक्चुएशन से मैटर नहीं होना चाहिए। मगर एक्चुअल में ऐसा हम नहीं करते, हमारे को होता है मैटर। समझते हैं कैसे। आप देख पा रहे होगे कि जे एस डब्ल्यू स्टील जो डेली चार्ट पे सीधी लाइन में ऊपर गया, 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे किस तरह मूव कर रहा है, ऊपर गया, नीचे आया, ऊपर नीचे, ऊपर नीचे, इस तरह से इसकी चाल है। सपोज दोस्तों इसका लॉट साइज एग्जैक्ट कितना है मुझे ध्यान नहीं, बट मान लेते हैं 3000 के आस, इसके आसपास ही कहीं पे होगा। तो आप देखोगे कि हर 2 घंटे में इसकी जो मूवमेंट है ऑलमोस्ट ऑन एन एवरेज आप देख सकते हो 3 टू 4 रुपीज़ की हो रही है। हर 2 आवर्स में ये 3 रुपीज़ ऊपर या नीचे या ऊपर या नीचे इस तरह से मूव कर रहा है। तो अगर हम इसकी एवरेज मूवमेंट को 3 रुपीज़ भी मान लेते हैं, तो अगर आप 3000 को इंटू 3 करोगे, सपोज दोस्तों आपने बाय किया यहाँ पे, इस बड़े वाली कैंडल को देख के आपने यहाँ पे बाय किया। अब आपकी डायरेक्शन सही है, आपका ट्रेड सही है, इस कैंडल में बहुत ज़बरदस्त बाइंग दिख रही है, मोमेंटम है, इसको जाना भी यहाँ पे है। आपका जो नेट प्रॉफिट है आपको एक्सपेक्टेड है कि आपको मिल जाएगा 1 लाख रुपीज़ तक का। ठीक है दोस्तों, अब हमने बात की इसका लॉट साइज़ था 3000 का। अब हमने देखा कि ये किस तरह से नीचे आ गया 3 रुपये। तो जब ये 3 रुपये नीचे आता है तो उसमें क्या होता है दोस्तों, 3000 इंटू 3 आपको प्रैक्टिकली स्क्रीन पे लॉस दिखाई देगा कुछ टाइम के लिए 9000 रुपीज़ का। उसी तरह आप कहीं पे भी बाय कर लो, आप यहाँ पे बाय कर लो, आपको कुछ देर के लिए प्रॉफिट दिखेगा, उसके बाद दोबारा डेफिनेटली वो लॉस दिखाएगा। बट नेट बेसिस पे इसका प्राइस एक्शन क्या है, ये जा रहा है ऊपर। आप किसी भी मोमेंट पे बाय कर लो। ये 15 मिनट की कैंडल है दोस्तों, इस 15 मिनट की कैंडल को आप तोड़ के देखोगे तो ये 1 मिनट की टाइम फ्रेम पे या 5 मिनट के टाइम फ्रेम पे इसके अंदर भी अप्स एंड डाउन्स आए होंगे। ये यहाँ से यहाँ सीधा नहीं गया होगा, अप्स एंड डाउन्स रहे होंगे। तो जिस कारण से आपको स्क्रीन पे हमेशा कभी भी आप बाय कर लो, कुछ ना कुछ एक मिनिमम लॉस दिखाई देगा, चाहे वो माइनस टेन थाउजेंड हो इस केस में, चाहे वो माइनस टू थाउजेंड हो किसी छोटे टाइम फ्रेम पे, चाहे अगर आपका टाइम फ्रेम बड़ा है तो वो माइनस ट्वेंटी थर्टी थाउजेंड का भी हो सकता है। यानी अगर आपके अंदर लॉस बेयरिंग कैपेसिटी नहीं है तो आप हमेशा नुकसान में ही होगे, क्योंकि आपको स्क्रीन पे लॉस ना दिखे एक सही ट्रेड के टाइम पे, ऐसा कभी भी शायद नहीं होगा। अब इस चीज़ के लिए आप क्या कर सकते हो? आप दोस्तों इस चीज़ के लिए हम समझते हैं क्या क्या कर सकते हो कि आपको ये जो स्क्रीन पे लॉस है कम से कम दिखे, लॉस तो दिखेगा लेकिन कम से कम दिखे, उसके लिए आप खुद को मार्केट के साथ अलाइन कर सकते हो, आप मार्केट का खुद को ट्यून कर सकते हो। अलाइनमेंट दोस्तों बहुत ज़रूरी है मार्केट के साथ। समझते हैं कैसे। सपोज दोस्तों मार्केट जो है इस तरह की साइक्लिकल वेव्स में काम कर रही है, कोई भी स्टॉक है या मार्केट है, इसको जाना है ऊपर। अब आपकी डायरेक्शन ठीक है, आपने एनालिसिस किया, आपने डायरेक्शन निकाला, ठीक बात है, लेकिन अगर आपकी एंट्री आप करते हो यहाँ पे, तो यहाँ पे एंट्री करने पे क्या होगा, आपको काफ़ी ज़्यादा समय तक बहुत ना के बराबर गेन दिखाई देगा, फिर आपको एक स्पीड से डाउन मूवमेंट आएगी जिसमें आपको लॉस दिखाई देगा और इसमें आप हो जाते हो एग्जिट, जबकि उसके बाद मार्केट ऊपर चली जाती है। तो इसके लिए आप दो चीज़ें कर सकते हो। पहली, आप एंट्री अपनी राइट कर सकते हो, आप एंट्री यहाँ ना करने के बजाय यहाँ पे करने की कोशिश करो, मगर ये बिल्कुल परफेक्टली टाइम कर पाना, करेक्ट एंट्री कर पाना, ये दोस्तों सिर्फ कहने में आसान है, करना बहुत मुश्किल है। इस चीज़ के लिए काफ़ी सारे इंडिकेटर्स होते हैं, बहुत सारे स्टडीज़ होती है, जो मैं आपको आने वाले पार्ट्स में इसी कंटिन्यूएशन में समझाऊंगा। लेकिन अभी हम बात कर रहे हैं क्या क्या गलतियाँ होती है। तो पहली चीज़ है जो आप अपनी एंट्री को सुधार सकते हो। दूसरी चीज़ दोस्तों ये है कि आप अपना stop loss सही तरीके से लगा सकते हो साइंटिफिकली। आप यहाँ पे अगर बाय कर रहे हो तो आपका stop loss आपको मालूम होना चाहिए इसकी फ्रीक्वेंसी क्या है, इस वेव की फ्रीक्वेंसी क्या है, ये कितना ऊपर नीचे करता है ऑन एन एवरेज। तो आप अपना stop loss इस तरह से रखो कि वो कितना भी ऊपर नीचे कर ले, आपका stop loss हमेशा नीचे आ रहा है, आपका stop loss कभी हिट नहीं हो रहा। अगर आप इन चीज़ों को इम्प्लीमेंट कर लोगे तो आपके जो गलत ट्रेड्स हैं ऑटोमेटिकली करेक्ट ट्रेड्स में बदल जाएंगे। दूसरी बात दोस्तों, stop loss सेट सही से करने का मतलब कि आप में इतना stop loss बेयरिंग कैपेसिटी होनी चाहिए, आपको अपने ट्रेड पे इतना ट्रस्ट होना चाहिए कि आपको स्क्रीन पे अगर वो कुछ टाइम के लिए माइनस टेन थाउजेंड भी दिखा रहा है या जो भी दिखा रहा है, आपके ट्रेड की होराइजन और क्वांटिटी पे डिपेंड करता है कि आप उसको होल्ड कर पाओ, क्योंकि आपको पता है कि उसने ऊपर जाना है। क्योंकि ऐसा कभी भी नहीं होगा कि मार्केट सीधा ही सीधा ऊपर जाए, ऐसा कभी कभार सौ में से एक दो बार ही होगा। तो ये था दोस्तों law of vibration. इसको मैं आपको और एग्जांपल्स के साथ समझाता हूँ और मैं आपको कुछ और टूल्स बताता हूँ। उसके अलावा stop loss साइंटिफिकली आप कैसे लगा सकते हो कि कभी भी हिट ना हो, vibration को सही से पहचान के, इसके ऊपर भी मैं आपको अगले पार्ट में समझाऊंगा। उसी तरह आप देख सकते हो कि ये निफ्टी का चार्ट है। निफ्टी का दोस्तों मैंने मंथली चार्ट खोल रखा है। तो मंथली चार्ट पे निफ्टी पिछले फाइव मंथ से कॉन्टीन्यूसली ऊपर जा रहा है। पिछले पाँचों मंथ की कैंडल जो है वो एक ग्रीन कलर की कैंडल है। लेकिन अगर आप इसी चार्ट को डेली चार्ट करोगे तो आपको दिखाई देगा कि कैसे मार्केट ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे करके गई। कोई ही शायद हम में से ऐसा होगा जिसने कहा होगा कि मैंने यहाँ पे निफ्टी को बाय किया और अभी तक मैं होल्ड कर रहा हूँ। शायद कोई एफ I I भी ऐसा नहीं कर पाएगा। इसके पीछे दोस्तों कारण यही होता है कि कौन सी साइकिल एक डाउन ट्रेंड में बदल जाएगी हमें नहीं मालूम होता जब तक कि वो अपना कंफर्मेशन ना दे। तो हम क्या कर सकते हैं, हम इन स्विंग्स को कैप्चर कर सकते हैं। इन स्विंग के अंदर भी अप्स एंड डाउन्स आएंगे।
ये है दोस्तों VIBRATION, मार्केट की VIBRATION. मार्केट एक लिमिट तक ऊपर नीचे करती है। आपको इस चीज़ को समझना पड़ेगा, प्राइस एक्शन को समझना पड़ेगा। अगर हम बात करें निफ्टी की फ़िलहाल, तो निफ्टी को आप देखोगे कि लास्ट तीन दिनों का पंद्रह मिनट का चार्ट है। मार्केट किस तरह मूव कर रही है, मार्केट ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे कर रही है, बट नेट बेसिस पे मार्केट ने क्या किया, मार्केट यहाँ से यहाँ आ चुकी है, मार्केट ऑलमोस्ट 200 पॉइंट्स ऊपर है। तो आपको इस चीज़ को समझना पड़ेगा कि मार्केट की नेट नेट डायरेक्शन क्या है। इसको हम कहते हैं प्राइस एक्शन। इसको आप समझने के लिए बहुत सारे प्राइस एक्शन के लॉ और काफ़ी सारे इंडिकेटर्स, डाउ थ्योरी वगैरह को यूज़ कर सकते हो, जिस पे मेरे और बहुत सारे वीडियोस हैं, आप उनको देख सकते हो। तो मैंने आपको समझाने की कोशिश करी किस तरह से law of vibration हमारे काम में आता है। उसके अलावा इसका फंडामेंटल एनालिस्ट और बड़े प्लेयर्स एक और तरीके से यूज़ करते हैं। आइए समझते हैं कैसे। ये है दोस्तों इन्वेस्टर्स पॉइंट ऑफ व्यू से। अब देखिए, अगर आपको मार्केट में करनी है इन्वेस्टमेंट, सपोज हम बात करते हैं दोस्तों आज निफ्टी की, तो निफ्टी की फेयर वैल्यू क्या है मैं उस पर नहीं जाऊंगा, मुझे उसका आइडिया भी नहीं है क्योंकि मैं फंडामेंटल एनालिस्ट नहीं हूँ, बट हम एज्यूम कर लेते हैं निफ्टी की फेयर वैल्यू है टेन थाउजेंड। तो निफ्टी दोस्तों कभी भी ऐसा नहीं होगा कि निफ्टी टेन थाउजेंड की फेयर वैल्यू है तो टेन थाउजेंड पे ही टिका रहेगा। मार्केट की एक VIBRATION होती है। निफ्टी की अगर फेयर वैल्यू दोस्तों टेन थाउजेंड है तो निफ्टी क्या करेगा, टेन थाउजेंड से थोड़ा ऊपर थोड़ा नीचे वाइब्रेट करेगा। अब ये VIBRATION कम भी हो सकती है, ज़्यादा भी हो सकती है, उसको हम मार्केट की वॉलेटिलिटी से डिफाइन करते हैं। सपोज दोस्तों निफ्टी मार्केट में मूव कर रहा है इस तरह से, निफ्टी ऊपर दे रहा है फिफ्टीन परसेंट का मूव, नीचे दे रहा है फिफ्टीन परसेंट का मूव, तो मार्केट की चाल क्या हो गई, मार्केट की अपर लिमिट हो गई यहाँ पे कहीं ना कहीं ग्यारह हज़ार पाँच सौ के आसपास और लोअर लिमिट हो गई कहीं ना कहीं एटी फोर हंड्रेड के आसपास। तो आपको इस चीज़ को समझना पड़ेगा कि मार्केट इस तरह से काम करती है। इन चीज़ों को समझने के लिए आप मार्केट के बड़े टाइम फ्रेम पे बोलिंजर बैंड या ऐसे कुछ इंडिकेटर्स को लगा सकते हो। अब आपको जब इन्वेस्टमेंट करनी है, आपको समझना है कि आप किस जगह पे खड़े हो। एग्जैक्ट टॉप पता लगाना इम्पॉसिबल है, लेकिन आप ये पता लगा सकते हो कि आप नीचे वाले बैंड में हो या आप ऊपर वाले बैंड में हो। इसके लिए आप फंडामेंटल टूल्स को निकाल सकते हो, जैसे कि मार्केट का आप पीई रेशियो देख सकते हो, price to profit to earning ratio. इसमें आपको पता पड़ जाता है कि मार्केट कहाँ पे है। तो जैसे अभी हम बात करें तो निफ्टी का पीई रेशियो चल रहा है थर्टी टू के अराउंड, तो इससे हमें पता पड़ता है कि मार्केट कहीं ना कहीं महंगे वाले जोन में है, मार्केट ऊपर के साइड पे है। तो मार्केट नीचे तक आएगी बॉटम तक या यहाँ से करेक्ट कर जाएगी सेंटर से, ये नहीं बताया जा सकता क्योंकि मार्केट के अंदर बहुत सारी चीज़ें होती है। इस समय कोई गवर्नमेंट कोई अच्छी अनाउंसमेंट कर दे, कोई टैक्स कट हो जाए, कोई वर्ल्ड वाइड कोई अच्छी चीज़ हो जाए या फिर कोई बुरी चीज़ हो जाए, जैसे कि कोरोना वायरस हो गया, तो मार्केट यहाँ से नीचे आ गई। तो मार्केट में सेंटीमेंट प्लस उसकी फंडामेंटल्स प्लस टेक्निकल्स तीनों साथ में काम करते हैं। मैंने आपको समझाया किस तरह से। तो ये मार्केट की दोस्तों VIBRATION है। आप इसको समझ के खुद को मार्केट के साथ अलाइन करके इस तरीके से पैसा कमा सकते हैं। तो अगली बार कभी भी आप कोई ट्रेड लें और आपको थोड़ा सा माइनस दो हज़ार, तीन हज़ार, पाँच हज़ार का लॉस दिखे तो आप खुद को मार्केट के साथ अलाइन करने की कोशिश कीजिएगा। पहले सोचिएगा कि क्या आप मार्केट की एक साइक्लिकल चाल के अंदर फंस रहे हैं या फिर ये ट्रेड ही आपका गलत है। बहुत सारे लोगों का नुकसान इसलिए नहीं होता कि उन्होंने ट्रेड गलत पकड़ा होता है। ट्रेड आपको दोस्तों मैं भी वीडियो में बताता हूँ, आपको इधर से उधर से बहुत सारे मिलते हैं, बट आपकी एग्जीक्यूशन, आपकी अलाइनमेंट, आपकी अंडरस्टैंडिंग ऑफ द मार्केट्स वो गलत होती है। तो उसी चीज़ को मैंने आज ठीक करने की कोशिश करी एक शॉर्ट वीडियो में। इसके आने वाले पार्ट्स में दोस्तों हम लोग समझेंगे साइंटिफिकली कैसे आप stop LOSS लगा सकते हो ताकि कभी भी हिट ना हो, कौन से इंडिकेटर्स को आप यूज़ कर सकते हो जिससे आपकी एंट्री और एग्जिट बिल्कुल परफेक्ट हो जाए, और बहुत सारी और चीज़ों के बारे में सीखेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक का बटन दबाइए। उम्मीद करता हूँ ये आई ओपनर वीडियो आपके काम आएगा, आप जिस तरह से मार्केट को देखते हैं आपका पॉइंट ऑफ व्यू चेंज करेगा। थैंक यू फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए।